जय हिंद। आइए अब हम लोग जो है एक करंट टॉपिक से, मतलब Current Affairs टॉपिक से, समसामयिक घटनाओं से, जैसा आप लोगों ने टाइटल में देख लिया, Census के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। ठीक है, क्योंकि हर एक दस साल में, ठीक है, एक, एक डिकेड में कह सकते हैं, एक दशक में जो है दस साल का एक दशक कहलाता है। तो एक डिकेड में जो है हर एक डिकेड के बाद, जैसे दो हज़ार दस से ग्यारह में का जो Census आया, उसके बाद यह दो हज़ार बीस इक्कीस में हमारा जो है जनगणना और Census मतलब आने का समय होता है। तो हर दस साल में सरकारें जो है कितना पॉपुलेशन इंक्रीज हुआ है, डिक्रीज हुआ है, कह सकते हैं मोर्टेलिटी रेट हो गया या फिर बर्थ रेट हो गया, हाउसिंग हो गया, या इन तमाम चीज़ों से संबंधित लिटरेसी रेट हो गया, डेमोग्राफिक क्या कंडीशन है, इन तमाम चीज़ों की जानकारी को एकत्रित करती है। ठीक है, तो सरकार, सरकार जो है अपनी पॉलिसी को बनाने के लिए या फिर पॉलिसी और जब नीतियों का निर्माण करती है, ठीक है, तो उसमें Census का, डेमोग्राफ कह सकते हैं डेमोग्राफिक कंडीशंस का और पॉपुलेशन का, इन तमाम आंकड़ों का, परसेंटेज का, चाहे लिटरेसी रेट हो, एजुकेशन हो या फिर पॉवर्टी लेवल की बात कहें, तो इन तमाम चीज़ों की कह सकते हैं बहुत उपयोगिता होती है और यह एक आधार क्रिएट करके देता है, मतलब एक बेसिस बना के देता है जिस आधार पे जो है नई नई नीतियों को, नई नई स्कीम्स को सरकार जो है फ्रेम करती है, फॉर्मुलेट करती है, ताकि जो poor section of the society हैं, जो vulnerable section of the society हैं, और इवन जो कि कह सकते हैं कि जो जिनका जो मिडिल क्लास वगैरह होते हैं, उनके अपलिफ्टमेंट के लिए नई नई नीतियों को और नए नए स्कीम्स को, नए नए पॉलिसी मेजर्स को वह उठा सके। ठीक है, तो हर एक दस साल में जो है एक Census होता है, पूरे के पूरे भारत के जितने भी लोग हैं जो इस देश के नागरिक हैं, उनकी जनगणना की जाती है कि कितना जनसंख्या बढ़ा है, किस क्षेत्र में कितनी जनसंख्या की वृद्धि हुई है, कहाँ सा क्षेत्र है जहाँ जनसंख्या घटा है, कहाँ कौन सा ऐसा क्षेत्र है कह सकते हैं कि जहाँ अभी स्टेबल है, मतलब एक प्रकार से कह सकते हैं कि ना अधिक वहाँ डिक्लाइन हो रहा है ना पॉपुलेशन का अधिक ग्रोथ हो रहा है, वहाँ स्टेबल एक स्टेबिलिटी कंडीशन पे आ गई है। तो इन तमाम चीज़ों को जानने के लिए जो है सरकारें जो है जनगणना कराती है। तो Census जो है प्रोवाइड कराता है information size, distribution, socio economic and demographic conditions के बारे में। देखो पॉपुलेशन के साइज कैसा कितना है, जैसे देखो उन्नीस सौ सैंतालीस में जितनी आबादी भारत की थी उतनी ही तो आबादी अब होगी नहीं। अब ऐसा कहा जाता है कि लगभग, मतलब अप्रॉक्सीमेट, अभी तो Census आना बाकी है, कि एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस करोड़ के मध्य में है। हो सकता है कि दो चार दस करोड़ ऊपर नीचे हो जाए, वो अलग बात है, लेकिन ऐसी मतलब एक एस्टिमेट मानकर चला जाता है कि एक सौ पैंतीस करोड़। कई बार देखते हो बहुत सारे लीडर्स जो है अपने स्पीच में भी इसका उपयोग करते हुए सुनाई देते हैं। तो जब आ जाएगी पूरी की पूरी Census तो हम लोग एक्यूरेट जो है डाटा का जो कह सकते हैं ना कि हम कोट कर पाएंगे, बट रिसेंटली ऐसा आंकड़ा एक अप्रॉक्सीमेट में मतलब माना जाता है।
कि ऐसी संभावना है कि इतने पॉपुलेशन अभी भारत का होगा, ठीक है, क्योंकि 2011 का Census और अभी इक्कीस मतलब बाईस अब आ गया, तो मतलब 10 से 11 साल का डिफरेंसेस हो गए। और Census इसलिए इस बार डिले हो रहा है because कोविड नाइन्टीन के कारण जो है पूरी जो इसकी प्रोसीजर्स है वो कंप्लीट अभी नहीं हो पाया है, ठीक है। तो इसकी साइज मतलब पूरे के पूरे पॉपुलेशन की साइज कितनी है वर्तमान में, कितने मिलियंस ऑफ पीपल हैं, ठीक है, उन तमाम चीज़ों का जो जानकारी है यह Census के माध्यम से ही जो है आता है। आगे है डिस्ट्रीब्यूशन, कौन सा एरिया में कितना कितना पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूटेड है, कौन कौन से स्टेट जो है हाईली कह सकते हैं कि जहाँ डेंसिटी बहुत अधिक है, जहाँ घनत्व बहुत अधिक है, जैसे बहुत सारे नॉर्थर्न स्टेट जो है यूपी, बिहार और बंगाल का जो है डेंसिटी बहुत अधिक है as compare to southern state. और इसके साथ साथ जितने भी माउंटेन जो स्टेट्स हैं वहाँ भी डेंसिटी कम होती है। तो किस एरिया में कितनी डेंसिटी है, कितना घनत्व है, इन तमाम चीज़ों के बारे में भी Census से हम जान पाते हैं, ठीक है। आगे सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन। देखो सोशियो मतलब सामाजिक और आर्थिक जो है कंडीशन क्या है, ठीक है। लोगों की अभी जो है कह सकते हैं कि आ, कह सकते हैं पूरे के पूरे आज़ादी के बाद भी बहुत सारे ऐसे अभी भी गाँव में चले जाओगे, हालांकि अब बहुत हद तक सुधर भी गए, मतलब पक्का हाउस सबका बिल्ड हो, हो चुके हैं, रोडें जो है, सड़कें जो है मतलब पीसीसी मतलब हो, हो चुके हैं, इलेक्ट्रिसिटी का अच्छा हो रहा मतलब आगमन हो रहा है, जल नल योजना के तहत जो है वाटर की अवेलेबिलिटी हो रही है। लेकिन कुछ सालों तक मतलब कह सकते हैं दस साल अगर पहले की बात करूं तो कंडीशन खराब थी, मतलब इतनी अब जो है मोदी जी आने के बाद देखते हो अब गैस वगैरह भी गांव-गांव जो है पहुंच रहा है। तो इन तमाम चीज़ की फैसिलिटी जो है धीरे धीरे अब रूरल इंडिया में भी मतलब एक प्रकार से कह सकते हैं कि पूरे के पूरे ग्रामीण जीवन में भी वो जो है एकदम ऐसा कह सकते हैं उसके लाइफ स्टैंडर्ड को इम्प्रूव करने में और Census का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यह जो है जब आंकड़े एकत्र करता है ना तो पूछता है कि आपके घर में गैस चूल्हा है, गाड़ी है, कितने मोबाइल्स हैं, आपकी सोर्स ऑफ इनकम क्या है, कोई गवर्नमेंट जॉब में है, प्राइवेट जॉब में है, या फिर किस प्रकार की इनकम होती है एग्रीकल्चर से या कोई अदर एग्रीकल्चर अलाइड एक्टिविटीज़ से, पशु कितने हैं, इन तमाम चीज़ों के बारे में जो है इंफॉर्मेशन एकत्रित किए जाते हैं, ताकि जब सरकार जब नीतियां बनाए तो यह ध्यान में रख के बनाए कि भाई हमारे जैसे देश में इतने जो है large section of the society वो पुअर पीपल हैं, बिलो पॉवर्टी लेवल के नीचे बिलोंग करते हैं या एबव पॉवर्टी लेवल हैं, उस आधार पे जो है फिर पॉलिसी का फॉर्मुलेशन किया जाता है। फिर डेमोग्राफिक के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ है, कहा जाता है कि भारत युवाओं का देश है, कहा जाता है कि इसमें 50% ऐसे जनसंख्या जो कि कह सकते हैं थर्टी फाइव ईयर्स का पॉपुलेशन है, मतलब एक प्रकार से कह सकते हैं भारत जो है ना एक प्रकार से जो देखते हो मोदी बार बार कहते हैं कि इक्कीसवीं सदी जो है भारत की सदी हो गई, भारत में युवा है, स्किल है, मैन पावर इतना अधिक है। तो एक डेमोग्राफिक मतलब बताता है कि कितने लोग, कितने मतलब प्रतिशत या कितनी जनसंख्या हमारे 60% से अधिक है। जितनी जनसंख्या 60% से अधिक होगी तो हमें उस पर अधिक जो है बजट खर्च करना पड़ेगा। जो हमारा अभी कह सकते हैं ना कि इनकम जनरेटिंग जो हमारा एक प्रकार से जो एज होता है, जो वर्किंग पीपल होते हैं, वर्किंग जो एज ग्रुप है वो है 18 टू 59 या फिर 60 ईयर तक। तो जिस देश का जो है वर्किंग एज ग्रुप में डेमोग्राफिक वाले पीपल जो है बहुत अधिक होते हैं, वो देश जो है अधिक तीव्र गति से वृद्धि विकास करता है। ठीक है, ठीक उसी प्रकार कितनी पॉपुलेशन जो है बिलो 18 है या फिर बिलो 30 ईयर्स है, जो आने वाले समय में एक प्रोडक्टिव कह सकते हैं एक देश के लिए एक रिसोर्स का काम करेंगे, जो कि देश के ओवरऑल और कह सकते हैं इसकी मल्टी डायमेंशनल डेवलपमेंट में यह अपना योगदान देंगे। ठीक है, तो कोई जैसे नया स्टार्टअप खड़ा कर रहा है, कोई नया बिजनेस खोल रहा है, हर एक क्षेत्र में अपना अपना योगदान देंगे और ओवरऑल जो है इससे देश का प्रगति और उन्नति होगा। ठीक है, फिर उसी प्रकार हम लोग यह देख पाते हैं कि चाइल्ड इन्फेंट मोर्टेलिटी वगैरह क्या है। तो इन तमाम चीज़ों का जो है ना आंकड़ा वगैरह, इन तमाम चीज़ों से हम जैसे पोलियो का टीकाकरण है तो पहले ये आंकड़े होने चाहिए ना कि भारत में इतने नवजात शिशु हैं, इतने से इतने आयु का कह सकते हैं, इतने मतलब पूरे के पूरे भारत में जो है बच्चे हैं। तो 10 साल के आंकड़ा जो है ना उतना डिफरेंस क्रिएट नहीं करता, वो मालूम चल जाता है कि मतलब अगर इस साल की पॉपुलेशन या वृद्धि दर जो है इतनी रही तो आने वाले समय में हम ऐसी पॉलिसियों का निर्माण करें जो आने वाले समय में 1-2 साल में इतने डिफरेंसेस होंगे, उस प्रकार के सारी स्कीम वगैरह का फॉर्मुलेशन किया जाता है। ठीक है, तो ये जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है। आगे है फर्स्ट Census, हम कुछ थोड़े इसके इतिहास के बारे में जान लेते हैं। फर्स्ट Census जो क्रिएट किया गया था ना वह ब्रिटिश सरकार के द्वारा, ठीक है, ड्यूरिंग द लॉर्ड मायो के पीरियड में 1872 में, 1872 में, ठीक है। लेकिन जो पूरी की पूरी Census जो है एकदम अच्छी तरीके से जिसमें कि सब चीज़ को इंक्लूड किया गया वो 1881 से मतलब वो स्टार्ट हुआ और 1881 से मतलब 1881 ईस्वी से हर 10 साल के बाद फिर Census जो है जनगणना प्रारंभ हो जाता है। ठीक है, तो डिकेनियल जो Census है ना, ठीक है, वो ऑफिस ऑफ रजिस्ट्रार, ठीक है, जनरल के द्वारा और Census कमिश्नर के द्वारा, ये जो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत आता है। ये प्रीलिम्स के, UPSC प्रीलिम्स के क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं कि ये, ये जो ऑफिस है ये किन के अंडर में आता है। तो office of registrar and census commissioner, और इस किसके अंदर में आता है, पूरे के पूरे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, गृह मंत्रालय, अमित शाह जो है उनकी निगरानी में ये आता है। ठीक है, आगे है क्रेडिबल इंफॉर्मेशन के बारे में बता ही दिया, demographic, economic activity, literacy rate के बताता के बारे में भी बताता है कि कितनी जनसंख्या हमारी पढ़ी लिखी है, ठीक है, वो जब आता है जनगणना करने, पता नहीं आप लोग के घर में आया नहीं, मतलब हम लोग देखते हैं मतलब पूछता है कि कितने पढ़े लिखे लोग हैं आपके घर में, मतलब पहले तो पूछेगा कि कितने सदस्य हैं, फिर सदस्यों का नाम वगैरह मतलब जो भी उनको लेना भरना हो भरते हैं, फिर पूछते हैं कि कितनी तक मतलब पढ़े मैट्रिकुलेट हैं, सेकेंडरी है, हायर सेकेंडरी है, या फिर आठवीं है, नौवीं है, मतलब जो भी है ग्रेजुएट है या फिर कोई गवर्नमेंट जॉब में है, कहाँ तक पढ़े लिखे हैं, इन तमाम चीज़ों से फिर वहाँ के वुमेन, वहाँ के कह सकते हैं स्त्रियाँ आपके घर की कितनी पढ़ी लिखी हैं, इन तमाम चीज़ों के बारे में आंकड़े जुटाए जाते हैं। तभी देखते हो मतलब एक सर्वे के बाद निकलता है कि सेक्स जेंडर रेशियो क्या है, या फिर वुमेन की जो या मतलब फीमेल लिटरेसी रेट क्या है, मतलब हर एक स्टेट का स्टेट वाइज निकलता है, फिर पूरे के ओवरऑल नेशनल वाइज निकलता है। तो मतलब एक प्रकार से कर सकते हैं साउदर्न स्टेट जो है ना लिटरेसी वगैरह में बहुत अधिक जो है तेज रहते हैं वो लोग। ठीक है, आगे हाउस होल्ड, हाउस होल्ड वगैरह में क्या मतलब है कि घर कैसा आपका, कितने रूम का मकान है, बंगला है, गाड़ी है, इन तमाम चीज़ों के बारे में जो है एक आंकड़ा इकट्ठा किया जाता है। ठीक है, आगे है अर्बन, अर्बन है कि रूरल इंडिया, मतलब आप गाँव में रहते हैं या शहरी क्षेत्र में रहते हैं। ठीक है, ऐसे ही पता चलता है कि अभी जो है भारत का वर्तमान कंडीशन क्या है। ऐसा कहा जाता है कि भारत के 30% पीपल जो अभी शहरी जीवन में मतलब रह रहे हैं, शहर में रह रहे हैं। ठीक है, तो इन तमाम इन्फॉर्मेशन, फिर फर्टिलिटी रेट के बारे में भी पता किया जाता है। ठीक है, और आगे है मोर्टेलिटी रेट के बारे में, कितने मतलब साल में मरते हैं और कितने बच्चे का जन्म होता है, इन तमाम चीज़ों के आंकड़े भी जुटाए जाते हैं। और एस सी एस टी देखते हुए मतलब इसमें एस सी एस टी कहने का मतलब है कि कौन ऐसे कम्युनिटी हैं जो एस सी और एस टी से बिलोंग करते हैं, कौन ओबीसी से और कौन जनरल से बिलोंग करता है। इससे होगा क्या कि जो कुछ रिजर्वेशन के क्राइटेरिया वगैरह मतलब जो होता है उसमें जो है अगर इस कम्युनिटी का सही रिप्रेजेंटेशन नहीं है, अगर देखा जाता है कि भाई इतने नंबर ऑफ पीपल हैं और इसका जो हायर पोस्ट हो गया या फिर कोई ऐसे जॉब या वैकेंसी सरकार की होती है उसमें अगर इसका रिप्रेजेंटेशन सही प्रकार से नहीं है तो हम फिर उन्हें उनके अपलिफ्टमेंट के लिए, ताकि वह भी मेन स्ट्रीम और मेन सोसाइटी में जुड़ सकें, इसके लिए हम उनके लिए कुछ स्टेप्स और मेजर उठाते हैं। ठीक है, मतलब एक रिजर्वेशन या फिर कुछ भी हम प्रावधान करके उनको हम ऊपर उठाने की चेष्टा करते हैं। तो इन तमाम चीज़ों का भी जो है आंकड़ा एकत्रित किया जाता है। लैंग्वेज के बारे में, लैंग्वेज के बारे में मतलब कौन कौन सी आप भाषाएँ, कौन कौन सी बोलियाँ, उपबोलियाँ बोलते हैं, कितने मतलब भाषाओं पे आपकी पकड़ है, इन तमाम चीज़ भी पूछ लिया जाता है। ठीक है, ये चीज़ें हो गया। तो ये तो कुछ कह, कह सकते हैं ना कि हमने बताया। और हिस्ट्री में अगर इतिहास में अगर आप पढ़ोगे भारत के प्राचीन इतिहास में, तो Census का ऋग्वेद में भी जिक्र है। ठीक है, और उसके बाद जो है अर्थशास्त्र, कौटिल्य जो अर्थ, अर्थशास्त्र थे ना, कौटिल्य चाणक्य, मतलब चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक के मतलब कह सकते हैं कि उनके पीरियड में, चंद्रगुप्त मौर्य के पीरियड में मतलब अर्थशास्त्र में भी कह सकते हैं इसका वर्णन मिलता है कि वो Census वगैरह का एकत्रित करना, जो कि राजकीय कार्यक्रम में और राजकीय कह सकते हैं कि नीतियों के निर्धारण में इसका बहुत बड़ा योगदान होता है। फॉर एग्जाम्पल कोई भी चीज़ को आप उदाहरण के तौर पर ले लो, जैसे प्रधानमंत्री ने उज्ज्वला योजना के तहत जो है सारे जैसे गांव ग्रामीण क्षेत्र में जो कह सकते हैं चूल्हा वगैरह पे बनाया करता था, पहले जो ट्रेडिशनल चूल्हा होता था ना जिसमें हम लोग अपने भोजन को तैयार करते थे, वो काउ डंग के जरिए। अभी भी गांव में हम लोग गांव से बिलोंग करते तो हमें हम लोगों को पता है कि इस प्रकार से मतलब काउ डंग के माध्यम से या फिर लकड़ियों के माध्यम से भोजन पकाया जाता था। अब जो है कि गांव-गांव में गैस सिलेंडर वगैरह की अवेलेबिलिटी और फैसिलिटी हो गई, ठीक है। तो इस प्रकार से उज्ज्वला योजना के तहत जो है प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा जो है फ्री डिस्ट्रीब्यूट किया गया वुमेन्स को सिलेंडर, मतलब पहली सिलेंडर एक प्रकार से फ्री ऑफ कॉस्ट। और इसके साथ साथ अब जैसे स्कीम अब बनाया जाए जा रहा था, मतलब जैसे अब, अब देखो बहुत सारे ऐसे स्कीम बनाए जाते हैं, जैसे एक आयुष्मान भारत कार्ड वगैरह हो गया, लेबर कार्ड वगैरह हो गए। जो लेबर कार्ड देखो एकत्रित कर रहा है इंफॉर्मेशन कि कितने लेबर हैं जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हैं और उनके पास क्या क्या स्किल्स हैं, इन तमाम चीज़ों का आंकड़ा जो है, तो एक प्रकार से census वही हुआ कि तमाम इन्फॉर्मेशन एकत्रित करता है। और जब सरकार कोई भी पॉलिसी बनाती है ना तो census को देखती है कि हम किस सेक्शन के लिए हम यह नीति बना रहे हैं, ठीक है। और उसी प्रकार कोई भी चाहे हेल्थ से रिलेटेड, तो यह सरकार देखती है कि कितने घर में जो है हेल्थ इंश्योरेंस है, कितने घर में नहीं है, अगर नहीं है तो उसका क्या नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, कितना जो है एक हाउस होल्ड का बजट जो है हेल्थ के ऊपर खर्च हो जाता है, तो उससे क्या है कि उसके जो उस उस घर का जो है डेवलपमेंट बाधित होता है। तो इन तमाम चीज़ों के लिए फिर क्यों ना सरकार जो है फिर आयुष्मान भारत कार्ड के तहत पूरे के पूरे जो है उस घर के हेल्थ के बीमा को कराए। फिर कृषि से रिलेटेड मतलब अगर यह आंकड़ा में एकत्रित किए जाते हैं census में कि कितने लोग जो हैं भारत के कितने प्रतिशत व्यक्ति अभी भी कृषि के ऊपर निर्भर है, मतलब प्राइमरी सेक्टर में निर्भर है। तीन सेक्टर है या चार सेक्टर भी बहुत लोग कहते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वांटरी, लेकिन तीन ही सेक्टर होता है, मतलब प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी ही मानकर चलें, ठीक है। तो अभी भी ये आंकड़े जुटाए जाते हैं कि कितने प्रतिशत लोग का लाइवलीहुड अभी भी एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर और फिर प्राइमरी सेक्टर पे डिपेंडेंट है। तो अब है कि हम कैसे एग्रीकल्चरल जो भी कह सकते हैं कि लेबरर हैं, एग्रीकल्चर कह सकते हैं फार्मर्स हैं, उनके इनकम को जनरेट करें, उसके लिए जो है सरकारें फंड देती है। देखते हो महीना में मत कह सकते हैं साल में छः हज़ार मिलता है, दो दो हज़ार करके तीन टर्म में पीएम के द्वारा। तो वो जो है कि ताकि जो है बीज है, फर्टिलाइजर्स हैं, या फिर जो बेसिक चीज़ें हैं जो कि कह सकते हैं कि छोटे छोटे किसानों की आवश्यकता होती है फसल को बोने के समय, ठीक है, उनसे वो कह सकते हैं कि वो उस उस पैसों से वो खरीद सकें, ठीक है। फिर फसल बीमा योजना हो गया या कोई भी नीति हो गया, चाहे रिजर्वेशन वगैरह की जो क्राइटेरिया है, ठीक है। तो इन तमाम चीज़ों से हम या नीतियों को कह सकते हैं फॉर्मुलेट करने में यह बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट। फिर देखो अब जैसे भारत के बारे में कहा जाता है कि भारत एक युवा शक्ति वाला देश है, यहाँ का कह सकते हैं ना पॉपुलेशन का एक लार्ज हिस्सा जो है 35% से कह सकते हैं 35 ईयर्स से जो है कम है, मतलब एक बार एक प्रकार एक प्रकार से कर सकते हैं ना कि यंग कंट्री है, India is now young country, जबकि जापान, चाइना, या अदर वेस्टर्न कंट्रीज जो है वो बूढ़े हो रहे हैं, लेकिन इंडिया अभी यंग है, जवान है। तो इसके पास जो है ना यूथ और man power, resource, skill labour बहुत अधिक है। तो आने वाले समय में अगर इसे, इस पोटेंशियल को सही रूप में यूज करना है और अगर इस, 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 इस कह सकते हैं युवा को अगर सही दिशा दे दिया जाए, सही डायरेक्शन दे दिया जाए, सही स्किल प्रोवाइड करा दिए जाए, तो ये जो है ना अपने आप में जो है आगे चलकर एक यूजफुल देखो इस रिसोर्स के रूप में यह उभर कर आए। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई भी चीज़ आप देख लो, एक मिट्टी है तो मिट्टी का कोई उपयोगिता नहीं है, लेकिन अगर मिट्टी को हम लेकर उसे एक घड़ा में, एक पात्र में अगर परिवर्तित कर दे तो उसका यूजफुल हो जाएगा। हम मटके अगर बना लेते हैं तो उसमें हम पानी पीने का उपयोग कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार अगर हमारा जो है Census वगैरह बनता है तो उससे लाभ, उससे पता चलता है कि हमारी इतनी पॉपुलेशन अभी बिलो 35 है, इतनी पॉपुलेशन है बिलो 50 ईयर्स है, या फिर इतनी पॉपुलेशन है जो 60 साल से अधिक है। तो जो 60 साल से अधिक होंगे उनके लिए हमें जो है अच्छे हॉस्पिटल खोलने होंगे, सीनियर सिटीजन के लिए उनकी देखभाल की जो है पेंशन की व्यवस्था करनी होगी। फिर कितने जो है विडो वगैरह हैं उनकी भी पेंशन, देखते हो गाँव वगैरह में अभी भी हर जगह जो है विडो को पेंशन मिलता है, या फिर जो एबव 60 हो जाते हैं वृद्ध जन, उनको जो है वृद्धा पेंशन की स्कीमें सर, राज्य सरकारें या केंद्र सरकारें लॉन्च करती है। तो एक प्रकार की नीति जब बनती है तो इसी से देखा जाता है ना, Census के माध्यम से। तो अगर जो है मैं बात कर रहा था कि युवा का, तो युवा के पॉपुलेशन के बारे में हमें मालूम चल गया। अगर हम उसे अच्छे स्किल प्रोवाइड करा दें, अच्छे अगर हम उसे कोई भी तकनीक दे दें, या फिर उस रॉ मटेरियल को अगर हम रिसोर्स में कन्वर्ट कर दें, मतलब उसमें हम वैल्यू एडिशन कर दें, तो उसकी इनकम जनरेट होगी। इनकम जनरेट होगी तो उसकी पूरे के पूरे फैमिली और पूरे के पूरे परिवार का लाइवलीहुड सुधरेगा, लाइफ स्टैंडर्ड और लिविंग स्टैंडर्ड इंप्रूव होगा, और ओवरऑल कह सकते हैं कि at the end of the day जो है इंडिया का जो है प्रोग्रेस और कह सकते हैं कि भारत के विकास में उनका योगदान होगा। ठीक है, तो एक प्रकार से Census और इसके बहुत बड़ी सिग्निफिकेंस है, इंपॉर्टेंस है। ये अभी आने वाले कुछ समय में Census हमारा रिलीज कर दिया जाएगा। Census और एक एनपीआर का इशूज आता है, ठीक है, उसको हम कभी और डिस्कस करेंगे। बस यहाँ Census और इसके सिग्निफिकेंस के बारे में जाना, कब से ये प्रारंभ हुआ और किसके अंतर्गत आता है, ऑफिस ऑफ रजिस्ट्रार, गवर्नर, ठीक है, और census commissioner, ministry of home affairs. Is that clear? So that's all, and if you are the first time on my channel, then like it, share it, as well as subscribe it. Also press the bell icon, and if there were any queries, comments, suggestion, advice, you may comment in the comment box. Thank you once again. Have a great day.